Good morning my dear student. मैं हूँ त्रिवेदी आरती, श्रीमती M.S.LAKHANI KANYAVIDYALAY की यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम विषय हिंदी में पद्य सात सूरदास के पद उसका अध्ययन करने जा रहे। अब जब हम पद की समझौती लेने जा रहे हैं तो सबसे पहले हमारे जो कवि है जिसका नाम है सूरदास, उनका परिचय ले ले। हिंदी साहित्य के भक्तिकालीन कवियों में सूरदास का स्थान सर्वोपरि है। सूरदास भगवान श्री कृष्ण के अनन्य उपासक थे और ब्रज भाषा के सर्वश्रेष्ठ कवि भी माने जाते हैं। सूरदास जी को वात्सल्य रस का सम्राट माना जाता है। उन्होंने श्रृंगार और शांत रसों को मर्मस्पर्शी वर्णन करके अपनी कृति में यानी कि अपने पदों में उन्होंने ब्रज भाषा को प्रमुख बनाया था। सूरदास जी के जन्म के बारे में अगर हम ज्ञात हुए तो उनका जन्म जो है उनके बारे में मत मतांतर पाए जाते हैं। सूरदास जी का जन्म रुनकता नामक गांव में हुआ। यह गांव मथुरा और आगरा मार्ग के किनारे में स्थित है। कुछ विद्वानों का मत है कि सूर का जन्म सिही नामक गांव में एक निर्धन सारस्वत ब्राह्मण परिवार में हुआ था, जो बड़े विद्वान थे और उन उनकी चर्चा आज भी बहुचर्चित है, यानी कि आज भी हम उनके जन्म के बारे में मतभेद रखते हैं। सूरदास जी के पिता का नाम रामदास था और उनकी माता का नाम जमुना दास था। वह जन्मांध होने के विषय में भी मतभेद है। प्रारंभ में सूरदास आगरा के सम्मुख जो गौघाट था वहाँ पर रहते थे और वहीं उनकी भेंट जो है वह वल्लभाचार्य से हुई। वे उनके शिष्य बन गए। वल्लभाचार्य ने उनको पुष्टि मार्ग में जो दीक्षित करके कृष्ण लीला के पद गाने का आदेश भी दिया और कृष्ण लीला के पद गाने का आदेश पाकर वह कृष्ण लीला में मग्न हो गए थे। सूरदास की मृत्यु जो है वह गोवर्धन घाट के निकट पारसोली ग्राम में हुई है, ऐसा माना जाता है। चौरासी वैष्णव की वार्ता के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि रुनकता यानी कि रेणुका क्षेत्र में उनका जन्म है, जो मथुरा और आगरा के बीच में गौघाट है वहाँ पे वे निवास करते थे। इतना ही नहीं, सूरदास जी जो है उनकी साहित्यिक कृतियों की अगर हम बात करें तो उन्होंने सुर सुरावली, सुर सागर ऐसी बहुत ही अनेक कृतियों के द्वारा जी, जीवन को कृष्ण में लीन करने में उन्होंने जो सुरावली, जो साहित्य लहरी प्रदान किए वह बहुत नोंदनीय है। उनकी भाषा शैली पर अगर हम प्रकाश डालें तो सूरदास जी ने वात्सल्य, श्रृंगार और शांत रसों को प्रमुख रूप में अपनाया है। सूर ने अपनी कल्प कल्पना और प्रतिभा के सहारे कृष्ण के बाल्य स्वरूप का अति सुंदर, सरस और सजीव निरूपण किया है। बालकों की चपलता, अभिलाषा, आकांक्षा का वर्णन करने में वो उन्होंने जो बाल स्वरूप का, कृष्ण के बाल स्वरूप का चित्रण किया है, वह चित्रण मोहनीय है। तो बच्चों, सूरदास कृष्ण प्रेम और माधुर्य प्रतिमूर्ति के जो पद है, इस पद का आज हम यहाँ पे अध्ययन करने जा रहे हैं। तो सूरदास जी द्वारा रचित पद जो है उसकी आज हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे। बच्चों देखो, यहाँ पे जो शब्द है वह ब्रज भाषा के शब्द है, तो इन शब्दों की पहले समझौती ले ले। तो यहाँ पे पहला शब्द है अनंत। अनंत का अर्थ होता है अन्यत्र। अनंत का अर्थ क्या होता है? अन्यत्र। मेरो मन यानी कि मेरा मन, अन्यत्र सुख कहाँ सुख पावे, कहीं भी सुख नहीं पाता। सूरदास जी कहते हैं कि मेरा मन कृष्ण के सिवाय और कहीं सुख नहीं पाता। जैसे उड़ी जहाज को पंछी, पंछी का अर्थ होता है पक्षी, फिर जहाज पर आवे। जिस तरह से जैसे जहाज का पंछी जहाज से उड़कर पुनः जहाज पर ही आता है। यहाँ पे उदाहरण देते हैं सूरदास जी, हमें कहते हैं कि जिस तरह से कोई पंछी जो है वह जहाज से उड़कर वापस जहाज पर ही आकर बैठ जाता है, मेरा मन जो है वह भी अनंत सुख नहीं पाता, यानी कि कृष्ण के बिना मेरा मन जो है वह कहीं भी बसता नहीं है। यहाँ पर देखते हैं कि सूरदास जी ने वात्सल्य रूप और कृष्ण के अनुपम प्रेम भक्ति का उन्होंने वर्णन किया है। आगे पढ़ते हैं बच्चों। फिर जहाज पर आवे और वापस जहाज पर आकर बैठ जाता है। कमल नैन को छांडी महात्म, कमल नैन, कमल नैन का अर्थ क्या होता है? कमलों के समान। कमल नैन, नैन का अर्थ होता है नयन, यानी कि कमल के समान नेत्र वाले। कमल के समान नेत्र वाले कौन? भगवान श्री कृष्ण। कमल के समान नेत्रों वाले श्री कृष्ण को छांडी महात्म, छांडी यानी कि छोड़कर, छांडी का अर्थ क्या होता है? छोड़कर, महात्म यानी कि महिमा, भगवान श्री कृष्ण को, को छोड़कर किसी और की महिमा मेरा मन जो है वह गाता नहीं। देव को ध्यावे यानी कि किसी और देव को मेरा मन जो है वह कृष्ण भगवान को छोड़कर कहीं भी सुहाता नहीं। बच्चों, यहाँ पे हम देखते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के प्रति जो अनुपम भावना है, यह भावना छलकती हुई दिखाई पड़ती है। यहाँ पे कृष्ण के बारे में सूरदास जी ऐसा कहते हैं कि जीव श्री कृष्ण ही हमारा जीव है और समस्त जो यह दृष्टि है, यह सृष्टि है, उनकी बनाई हुई है और यह आत्मा जो है वह भी उन्हीं का बनाया हुआ है। यानी कि एकमात्र आश्रय, हमारे जीवन का एकमात्र आश्रय कौन है? भगवान श्री कृष्ण। यहाँ पे सूरदास जी ने कहा है कि मेरा मन जो है वह श्री कृष्ण के सिवाय और कहीं सुख नहीं पाता। किस तरह से? जैसे कोई जहाज पे पंछी बैठा है, फिर उड़कर वापस उसी जहाज पे आकर बैठ जाता है, उसी तरह मेरा मन जो है वह अन्य देवताओं को और देव को ध्यावे, यानी कि अन्य देवताओं के यहाँ से भटक कर कई देवी देवताओं को उन्होंने पूजित किया है, तो अन्य देवताओं को वो छोड़कर वह मेरा मन जो है वह श्री कृष्ण के समीप, यानी कि कैसे कृष्ण भगवान कमल के समान नेत्रों वाले भगवान श्री कृष्ण के समीप मेरा मन जो है वह चौट जाता है, लौट जाता है। परम गंगा को छांडी पियासो दुर्मति कूप खनावे। परम गंगा को छानी यानी कि जैसे जिस तरह से कहा कि कमल नयन कृष्ण की महिमा गाते हुए सूरदास जी कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की जो महिमा है, अगर उसे छोड़कर वह अन्य किसी देवता का ध्यान किस तरह से करे, क्योंकि उनके बिना वह किसी को चाहते नहीं है, किसी को ध्यान में रखते नहीं है। यदि कोई परम गंगा यानी कि पवित्र गंगा को छोड़, छांडी का अर्थ है छोड़कर, पियासो, पियासो का अर्थ क्या होता है? प्यासा व्यक्ति, पियासो मतलब कि प्यासा व्यक्ति। दुर्मति कूप खनावे, कूप का अर्थ होता है, कूप का अर्थ क्या होता है बच्चों? कुआं। यहाँ पे जो सूरदास जी है, वह ऐसा कहना चाहते कि यदि कोई प्यासा व्यक्ति पवित्र गंगा जल को छोड़कर अपनी प्यास बुझाने के लिए, प्यास, अपनी प्यास, जो प्यासा व्यक्ति है वह अपनी प्यास बुझाने के लिए कुआँ खुदवाए तो उसे मूर्ख कहा जाता है। उसे हम क्या कहेंगे? मूर्ख। दूरमती शब्द का अर्थ होता है वह मूर्ख है। यहाँ पे कवि ऐसा कहते हैं कि कोई कमल नयन स्वरूप श्री कृष्ण की महिमा को छोड़कर किसी अन्य देवता का ध्यान कैसे कर सकता है? यदि कोई व्यक्ति प्यासा है तो पवित्र गंगा का जल छोड़कर वह कुएँ को खोदकर उस पानी की चाहना रखे तो वह सबसे बड़ा मूर्ख होता है। जी मधुकर अंबुज रस चाख्यो क्यों करील फल भावे। देखो यहाँ पे क्या ती, तीसरी बात बताई कि जी ही मधुकर यानी कि जिस भौरे ने कमल के रस का स्वाद चखा है, अंबुज रस चाख्यो। अंबुज रस का अर्थ क्या होता है? अंबुज का अर्थ होता है कमल। अंबुज का अर्थ क्या होता है बच्चों? कमल। मधुकर, मधुकर किसे कहते हैं? भंवरे को मधुकर कहते हैं। तो जिस भंवरे ने कमल के रस का स्वाद चख लिया हो, क्यों करील फल भावे, उसे करील यानी कि करेला, करील का फल अच्छा लगेगा नहीं। इस तरह से कृष्ण भगवान की, श्री कृष्ण की आश्रय में जिन्होंने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया हो, वह किसी और देवी देवताओं की चाहना रखता नहीं है। सूरदास जी यही कहते हैं। सूरदास जी ने क्या कहा? सूरदास प्रभु काम धेनु तजी, चरा कौन दुहावे छरी। सूरदास जी कहते हैं काम धेनु समान गौवा को यानी कि गाय को छोड़कर कोई बकरी, छरी का अर्थ क्या होता है? छेरी, छेरी का अर्थ होता है बकरिया। कोई गाय काम धेनु जैसी गाय को छोड़कर बकरी को अपनाता नहीं, यानी कि उसे दुहने का काम नहीं करेगा, उसे नहीं दोहेगा। सूरदास जी कहते हैं कि हे प्रभु, कामधेनु समान तुम्हारी भक्ति को छोड़कर मैं किसी और के चरणों में जाना नहीं चाहता हूँ। यहाँ पे सूरदास जी का जो कहने का तात्पर्य है बच्चों, यह यह है कि श्री कृष्ण ही जीव है और यह समस्त सृष्टि की आत्मा होने से एकमात्र वही हमारे आश्रय है, यानी कि उनके चरण स्पर्श में ही हमारा जीवन है। उसका जिसे कहते हैं कि उसका अर्पित जो भाव है वह भाव दिखाते हैं कि जिस तरह से दरिया में तैरते जहाज पर पंछी मन की जो मन उसका ललचाता है, मन की जो चंचलता है उससे वह उड़ता है, घूमता है, फिरता है, फिर दरिया में घूमने फिरने के बाद उसी पर आश्रय लेता है, कहीं और आश्रय नहीं मिलता, फिर वह जहाज पर ही आकर बैठ जाता है। यहाँ पे वो पंछी का उदाहरण दिया है। तो हमारा मन है वह मन भी कई जगह पे घूमता है, फिरता है, कई दिशाओं में जाके, कई देवी देवताओं के दर्शन में जाके सूरदास जी कहते हैं कि मेरा मन जाता है लेकिन वापस आप ही के शरणों में आश्रय पाता है, यानी कि आपके बिना मेरा कोई भी, जिसे कहते हैं कि मेरा मन जो है वह कुछ भी उसे भाता नहीं है, ऐसा सूरदास जी कहते हैं। उन्होंने आगे उदाहरण में कहा है कि जीव भी इस संसार के सागर में है। यह संसार का जो सागर है, इस सागर में ही हमारा जीवन जो है वह जीवन भगवान कृष्ण के बिना उसका उद्धार नहीं हो पाता है। जीव भी इस संसार सागर में अपनी विषयाशक्ति के कारण भटकता है। हमारी आत्मा कई जगह पे भटकती है, घूमती है, फिरती है, लेकिन वापस श्री कृष्ण के चरणों में समर्पित हो जाती है। उनके बाद बच्चों यहाँ पे सूरदास जी ने कहा कि कमल नयन ही श्री कृष्ण के महात्म्य, यानी कि कृष्ण की भक्ति के बारे में वह कितने मूढ़ है, इसका उन्होंने उदाहरण दिया है कि जो पास बहती गंगा को छोड़कर वह कुआं कोई खोदता है तो वह उसकी मूर्खता है। भगवान कृष्ण की भावना को छोड़कर कोई किसी और के भाव में बहता है तो वह उसकी सबसे बड़ी मूर्खता है। तो बच्चों, इस पद में हमें जो हमारे कवि है सूरदास जी, वह ऐसा कहते हैं, ओर से जल से घिरे जहाज पर पंछी कहीं से भी आए पर अंत में जहाज पर ही आता है। उसी तरह कृष्ण का आश्रय छोड़कर कवि का मन जो है वह अन्यत्र कहीं नहीं जा सकता, उनका मन वह कृष्ण में ही लीन है। बच्चों आगे बढ़ते हैं। शोभित कर नवनीत लिए घुटरुनि चलन रेणु। देखो यहाँ पे भी बाल कृष्ण का वर्णन हमें कवि करते हैं। कवि कहते हैं कि शोभित कर नवनीत लिए। कर का अर्थ क्या होता है बच्चों? कर का अर्थ होता है हाथ और नवनीत का अर्थ होता है मक्खन। नवनीत का अर्थ क्या होता है? मक्खन। तो यहाँ पे भगवान कृष्ण जो है उसके हाथ में क्या है? मक्खन लिए, हाथ में मक्खन लिए हुए बाल कृष्ण घुटनुरुनी चलन रेणु तन मंडित, भगवान श्री कृष्ण अत्यंत सुंदर लग रहे। कैसे लग रहे? सुंदर लग रहे। क्यों? क्योंकि उसके हाथ में क्या है? उसके हाथ में मक्खन है, और जिसके हाथ में मक्खन है ऐसे भगवान श्री कृष्ण सुंदर लग रहे हैं। घुटनुरी यानी कि घुटनों पे चलने वाले। मंडित का अर्थ क्या होता है? सुशोभित। मंडित, तन मंडित यानी कि सुशोभित। रेणु शब्द का अर्थ होता है धूल। रेणु का अर्थ क्या होता है? धूल होता है। मुख दही लेप किए, मुख दही लेप, दही का अर्थ होता है दही। दही का अर्थ क्या होता है? दही। यहाँ पे सूरदास जी ऐसा कहते हैं कि हाथ में मक्खन लिए हुए बाल कृष्ण अत्यंत सुंदर लग रहे हैं और वे घुटनों के बल पर चल रहे। घुटनूरी यानी कि घुटनों के बल, चलन यानी कि चल रहे, घुटनों के बल पर वे चल रहे हैं। उनके शरीर पर धूल लगी हुई है। मुख दही लेप किए, उनके शरीर तन मंडित यानी कि शरीर पे धूल लगी हुई है और मुख में मक्खन लगा हुआ है, दही लेप मक्खन लगा हुआ है। चारु कपोल लोल लोचन, देखो यहाँ पे चारु का अर्थ क्या होता है? सुंदर। चारु का अर्थ क्या होता है बच्चों? सुंदर होता है। और उसके बाद का शब्द है लोल लोचन। लोल का अर्थ होता है चंचल और लोचन का अर्थ होता है नेत्र। कपोल शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? गाल। कपोल का अर्थ होता है गाल। सूरदास जी कहते हैं कि उनके गाल सुंदर और नेत्र कैसे है? नेत्र चंचल है। उनके गाल सुंदर और नेत्र चंचल है। उनके माथे पर गोरोचन तिलक दिए, उनके माथे पर गोरोचन का तिलक लगा हुआ है। गोरोचन का अर्थ क्या होता है बच्चों? जो पीला द्रव्य होता है तिलक करने के लिए उसे गोरोचन कहते हैं। सूरदास जी कहते हैं कि बाल कृष्ण अपने हाथों में माखन लिए सुशोभित हो रहे हैं। श्री कृष्ण का स्वरूप बाल्यावस्था का है और वह घुटनों के बल पर चलते हुए हमें दिखाई देते हैं। उनके तन पर मिट्टी के कण कण लगे हुए हैं और मुख पर दही लिपटा हुआ है। ऐसा सुंदर कृष्ण की बाल स्वरूप का वर्णन यहाँ पे सूरदास जी ने दिया हुआ है। उनके मुख पर दही के साथ साथ गाल के सुंदर गाल जो है, कपोल अर्थात गाल, उनके गाल सुंदर है और उनके नेत्र जो है वह चंचल है। चंचल नेत्र और सुंदर गाल की प्रतिमा प्रतिमा जो है वह प्रतिमा लिए हुए और उनके सिर के दोनों ओर।
लटे झूल रही है। लट लटूनी लट लटूनी का अर्थ क्या होता है? लटे झूल रही है। और वे मस्त मधुकर, मत मधुपगण, उनका अर्थ होता है, मत का होता है, मत मतलब मस्त, मधु का अर्थ होता है भौरा। तो वे मस्त मधु पीकर जिस तरह से मस्त हुए भौरा है और भौरे के समान वह ऐसे लग रहे हैं। देखो यहाँ पे कृष्ण की बाल स्वरूप की जो अ असीम सौंदर्यता है, इस सौंदर्यता को यहाँ पे प्रदर्शित किया है। मादक मधु ही पिए, जिस तरह से भौरा जो है वह मधुर रस पीकर घूमता है, उसी तरह से भगवान श्री कृष्ण जो है उन वह भी ऐसे मद मस्त लग रहे हैं। कठुला कंठ, कठुला यानी कि चांदी की चौकिया, जिसे हम कहते हैं बघनखा यानी कि बज्जर बट्टू की जो माला होती है उसे हम कठुला कंठ कहते हैं। और ब्रज के हरि नख, बरोबर, ब्रज के हरि नख यानी के हरि नख यानी कि सिंह के नाखून वाला जो उसे पहनाते हैं। राजत रुचिकर ही है, राजत यानी कि सुशोभित, रुचिकर का अर्थ होता है सुंदर। तो गले में पहनी उनकी जो चांदी की चौकियां है, जो बगनखा है और बजर बट्टू की जो माला है, उनके हृदय पर सुशोभित लग रही है। यहाँ पे उनके हृदय पर कैसे लगती है? वह सुशोभित लगती है। सूरदास जी कहते हैं धन्य सूर एक पल ही सुख। सूरदास जी ऐसा कहते हैं कि बाल कृष्ण की छवि का ऐसा वर्णन, ऐसा सुख पल भर के लिए भी मिल जाए ना तो कासत कल्प जिए। ऐस, ऐसा सुख अगर मिल जाए तो जीवन हमारा धन्य हो जाएगा और सौ कल्प तक जीने का कोई अर्थ नहीं है। कितने भी वर्ष क्यों न जिए, लेकिन अगर ऐसा सुख नहीं मिले तो ऐसा जीवन हमारा जो है वह कृतज्ञ नहीं होता। यहाँ सूरदास जी कहते हैं कि श्री कृष्ण के बाल रूप के दर्शन यदि हमें एक पल के लिए भी हो जाते हैं तो हमारा जीवन जो है वह कृत कृतज्ञ हो जाता है, अन्यथा सौ कल्पों तक जीवन जीना भी निरर्थक है यदि उसमें श्याम सुंदर की इस बाल स्वरूप की झांकी का दर्शन प्राप्त न हो। यानी कि कृष्ण के सौंदर्यता का विशेष वर्णन यहाँ पे सूरदास जी ने किया है। सूरदास जी जो है वह वात्सल्य रस के सम्राट है और इसीलिए उन्होंने कृष्ण के अनुपम सौंदर्य का दर्शन आलंकारिक भाषा में यहाँ पे किया है। बच्चों, हम देखते हैं कि हमारा जो प्रथम पद है जिसका नाम जिसका नाम सूरदास के पद है, उसमें विनय तथा भक्ति का जो प्रथम पद है उसमें हमें किस बात पे आश्रय स्पष्ट किया है कि भगवान की भक्ति भावना जो है, सूरदास जी कहते हैं कि श्री कृष्ण रूपी जहाज का पंछी कौन है? मैं हूँ, और मैं उन्हें छोड़कर कहीं जाना नहीं नहीं चाहता। कृष्ण की महिमा भूलकर मैं किसी और देवता का ध्यान नहीं करना चाहता। कृष्ण जैसे गंगा का जल मिलने के बाद वह कुएं के जल के पानी की चाह नहीं रखते। मेरा मन मधुकर श्री कृष्ण की भक्ति का अंबुज रस चखने के बाद किसी और रस की चाहना नहीं करता। और कहते हैं कि मेरे प्रभु तो कामधेनु के समान है, उसे छोड़कर मैं बकरी का दूध दूहने भला क्यों जाऊं। इस प्रकार सूरदास जी ने अपनी भक्ति भावना को प्रकट किया है। दूसरे पद में हमें कहा है कि बाल श्री कृष्ण की मूर्ति बड़ी ही मनोहर है। वे अपने हाथों में मक्खन लिए हुए घुटनों के बल पर चल रहे हैं। उनके मुख में मक्खन लगा हुआ है। उनके गाल सुंदर और आंखें चंचल है। उनके माथे पर गोराचन का तिलक लगा हुआ है। उनकी लटें जो है वह मदमस्त भंवरे जैसी सुंदर लग रही है और वे अपने गालों में कठुला की माला पहने हुए हैं। ऐसे श्री कृष्ण की छवि जो है वह अत्यंत ही मोहक लगती है। बच्चों, आज हमने सूरदास जी के जो पद है उसका अध्ययन किया और इस अध्ययन के आधार पर हम बाल कृष्ण की शोभा और कृष्ण भगवान जो है वह सूरदास जी के श्रेष्ठोत्तम है, ऐसे दो जो हमारे पद है इस पद का हमने आज अध्ययन किया, जिसके द्वारा सूरदास जी श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। इस भाव को यहाँ पे उन्होंने अनुपम छवि के द्वारा वर्णित किया है। Thank you my dear.